अकड़े पूरी तरह से फेल हो जाते हैं जहां कट आफ बहुत हाई जाती हो और अब हमारे सामने चलेंज है कि हम यूपी बिहार जहां से 38,000 बच्चों ने यूपी से डेटा दिया है हमें हम एक लैपटॉप से लाइव कर रहे हैं लैपटॉप का ही कैमरा है अगर क्वालिटी थोड़ी कम आ रही हो तो और यह ना अभी जैसे कट आफ की वीडियो तो मैंने आपको बोला था कि आठ तारीक साम को आठ वजे एक्जेक्ट कट आफ की वो बंदे पाएंगे मतलब मैं अच्छारों की एनलाइसिस अच्छे से हो जाए और कोई भी बच्चा दोके में न रहे किसी भी तरीके से तो अभी जो डेटा आया है कि वो इतना डेटा आ गया है मेरे खाल से हर वो बच्चा जो सलेक्ट होगा सबने डेटा दे दिया है चाहे हो किसी भी स्टेट का हो तो यह जरूरी नहीं है कि सारे राज्यों में सटीक बैठे कि फिर तो वह भगवान थोड़ी हैं इनसान ही है हम लोग अंदाजा ही है यह चाहे डेटा ही हो हमारे सा पास तब भी और इस पेसली यह वहां जाकर के आंकड़े पूरी तरह से फेल हो जाते हैं जहां कट आफ बहुत हाई जाती हो और अब हमारे सामने चलेंज है कि हम यूपी बिहार जहां से 38,000 बच्चों ने यूपी से डेटा दिया है हमें बिहार से मैं भी दिखाऊंगा आपको कि इतने सारे बच्चों ने अलग-अलग जगे से डेटा दिया है अब देखो बहुत सारे बच्च हो और यहां नीचे अगर मैं करता हूं तो भई एक सेकिंड इसको नीचे कर लेता है यह आप देखिए थोड़ा सा लैप टॉप आपको ऐसा दिखाई दे रहा होगा बर ऐसे हैं ठीक है यह देखिए इसमें आपको दिख रहा है थर्टीन पॉइंट नाइन परसेंट फीमेल डेटा दिया है एक्टी सिक्स पॉइंट वन परसेंट मेल डेटा दिया है एक लाग तीन हजार बच्चों का डेटा आना अपने आप में बड़ी बात है आज तक लाग बच्चों का डेटा हमारे पास नहीं आया कि यह देखिए उत्तर प्रदेश ने 49,000 क्या है रोप दूसरे नमबर पर बिहार है तेहरे हजार एकसो सत्ता हुए बारे पॉइंट आठ परसेंट बच्चे ने भी हर से डेटा बरा है और अगर मैं राजिस्थान से बात करूं तुम उठ जाओ तुम उठ जाओ इसको देख नहां अभी बठा लेंगे एक सेकेंड इसको डाउन है तो यह देखो आप महरास्ट उसरी राजिस्थान से 12208 बच्चों यह लगातर बढ़ रहा है और राजिस्थान का नाम आ रहा है तो हम परसों जैपूर आ रहे हैं आपके पास साथ तारीक को तो वहां मुलाकात होगी इनमें से बहुत सारे बच्चे मिलेंगे 12208 में से औ और आगे अगर मैं बात करूँ साथ दिखरा है बच्चों तो यहां देखिए पंजाब से भी 1181 बच्चों ने डेटा दिया है यह है उडिसा का 1344 बच्चों ने डेटा बरा है और महराश्ट से 4694 बच्चों ने डेटा दिया है MP से 5461 बच्चों ने डेटा दिया है यहां अगर हम देखें जहारखंड तो काफी मतलब हर स्टेट से हमारे पास डेटा आया है और गुजरात से भी इतना डेटा है यह आप देख रहे हैं आज Google Form कैसे एनलाइसिस किया जाता है मैं सब कुछ आपको दिखाना चाहता था य यह वेस्ट बंगौल देखिए मतलब हम कहें कि यहाँ इसको विहार को राजिस्थान को छोड़के फिर अगर कोई बड़ा स्टेट है तो फिर वेस्ट बंगौल है मैं अडिय प्रदेश नहीं वेस्ट बंगौल 56 ए एपंपन सो है MP 54 है और फिर महरास्ट अर तो काफी बच यहां पर बच्चो 51.9% डेटा यानि OBC का यह है SC का 18,536 बच्चो का डेटा जनरल 11,841 और EWS 14,369 STB 590 बच्चो का डेटा है जो काफी अच्छी संख्या है हर केटेगरी का अनलाइसिस करने के लिए यह आप देखेंगे कि भई देखो अब यहां आपको बरावर बरावर सब दिख रही होंगी तो इससे पता लगता है कि यह डेटा फेक नहीं है अगर यह होती तो कोई एक आद बहुत ऊची उठ जाती बिल्डिंग है न तो देखो बरावर बरावर हर डेट को करीब करीब हमें साट आठ वच्छों का डेटा मिल रहा है लग भग लग यह बहुत चोटा से एक डेट मिल रही है कि 30 मार्च इस दिन हुआ था रिए अग्जाम है नहीं यहां ग्यारह सो आठ बच्चों का डेटा मिला है हलाग यह हुआ भी कितने बच्चों गाँ सोलहजार का उन में से 1000 एक हजार से ज्यादा तो सेलेक्ट भी नहीं होंगे 16,000 में से तकी बात है तो सेलेक्टिड बच्चे डेटा भर देते हैं अल्मुस्ट हर सलेक्टेड बच्चे कर डेटा अब हमारे पास आ चुका है तो जहां इतना यहां बैठेगा मेरे खाल से उतना ही अब होना चाहिए फाइनली सब कुछ अगर मैं दिखाऊं कि यहां पर सिफ्ट वाइज देखो यह सटीकता का प्रमान है कि हर सिफ्ट लगबख बराबर बराबर परसेंटेज रख रही है देखो करीब करी 25 25 होना चाहिए था चारों में चार सिफ्टों में एक्जाम हुआ लेकिन कोई 24 पॉइ हाटे हैं 155 प्लस जो बच्चे मान जिन्होंने दिये ना में माक्स हमने सब को फेक माना है हाँ अब यह हम और नीचे आते हैं तो जा दिखाएंगे आपको वह आप डेटा बढ़ते हो इसलिए सब कुछ आपको पता होना चाहिए टोटल रॉंग कोश्चन है अचार हुआ है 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 एक लग और डेटा बढ़ रहा है एक लाग चारहजार एकसो चालिस हो गया रेगुलर बढ़ता जा रहा है हाँ हां आटेंट्क्ट मैं दिखा रहा था देखे एंक्र आटेंट्स जो है ना मैं थीससे हजार बच्चों ने पूर ऐसी मेंसे असी अटेंट्स किए जैकर टोटल आटींट्स कुउस्छन इस बार ये पता लगता है कि बच्चों ने अटेम्ट तो ज्यादा तर नहीं पूरा पेपर किया है ये दम से माउस खराब चल ला भी तेरा पूरा सिस्टम हिला देता है ये इसको लगा देना है और माउस एक सेकेंड बच्चों अब आज सही आ रही है कि वीडियो में ठीक है बच्चों आप ये सोच रहे होंगे कि सर ये सब टेटरम बाजी हमें पसंद नहीं है पर आप जो है सीधा हमें कट आप बता दीजिए तो इतना असान नहीं होता हमारे लिए भी कट आप बताना क्योंकि आपको तो एक ही बात फिर लास्ट में कहनी है कि सर ये ऐसा इतनी नहीं जा सकती ऐसे कैसे चली जाएगी तो हम यह सब काम करेंगे इस पर डेटा एनलाई से हम पिछले साल की भी तुलना करेंगे कि हमारे गूगल फॉर्म से कितना फरक आया था एक्चुल कट आफ में हम उ स्टॉक्स में इन्वेस्ट करूंगी है टोटल रॉंग कोश्चन टोटल रेयार एकदम ना नीचे कैसे बहुच जाता है तुम एक सेक्ट लेकर नहीं डेटा बहुत अपडेट हो रहा है ने डेटा सही है इस वज़े से दिक्कत हो रही है लगातार डेटा अपडेट होता ह है टोटल रॉंग को मैं कुछ चीज़ें दिखाना चाहरा तो यह रुक नहीं सकता डेटा आना यह तो गूगल फॉर्म से है अच्छा तुम दिये दिखाओ छोड़ो इन बातों को एक सो चालिस प्लस एक्सल सीट पर आ जाओ वहां साथ चीज़ें बिगड़ेंगी नहीं पर बच्चो में से कमरे देट तुम का क्या सचना चार्जिंग जरूरी है खर गोल conversations तो वह सो चाविस एकलेष भच्चों पड़ुना से क्षाविस उपर कीड़ने फेक माना है अर्लेंगा और सबीक्च्च करमास सकते हैं ल sponsor कहलों इसमें कोई सक रहीं है तो वहाला की बह 182 बच्चों के 140 पिलस मार्क्स हैं तो ये हाँ ठीक है वो तो ठीक है इनका एवरेज 140 पिलस वालों का 143.3 है क्योंकि हमने 140 से 155 तक लिये हैं तो इस एवरेज अगर 143 आ रहा है तो ज्यादतर बच्चे 140 के आसपास हैं इससे पता लगता है 1500 पिलस बहुत ही कम होंगे चलो 1500 पिलस भी देख लेते हैं 130 बच्चों की संख्या है 1500 पिलस तो जो हो सकती है पर जैसे 188.85 मुझे लगता है कि ऐसे मार्क्स बनेंगे नहीं चलो आगे आओ नहीं नहीं बनेंगे पॉइंट तो फाइव के उसमें रेशो में रहेंगे 130 से 135 के बीच अच्छा कितने बच्चे 130 से 135 तक 8,318 बच्चे हैं यह संख्या यहां दिखाई दे रही है ठीक है और आगे दिखाओ वो 135 से 140 के बीच कितना है 135 से 8,000 वो उपर घटता जाएगा वो यह 6,271 बच्चे है वो 8,000 कुछ थे नीचे आओगे 125 से 130 तो दस से प्लस मिलेगा मेरे ख्याद से 9,300 नीचे थोड़ा और बढ़ता रहेगा वो तो जाहिर सी बात है उपर चलोगे थोड़ा कम होता चला जाएगा 120 से 130 की रेंज लिए है हमने पूरी तो 120 से 130 तक 19,000 वच्चा है टोटल 1990 काफी बड़ी संख्या है और 140 पे भी पार 3000 बच्चा है तो यह मुझे लगता है कि ओवरॉल पूरे पेपर में यही होगा मुझे लगता है कि अगर एक आद़ परसेंट बच्चों ने डेटा नहीं दिया होगा 140 पिलस वालों ने तो 3000 बच्चे ही ओवरॉल होंगे पूरे पेपर में अब आप यह मत सोचना कि सर आपको डेटा समने थोड़ी दिया होगा जाए तीन से चार इतना ही होगा 140 प्लस वालों बच्चों का डेटा हाँ अभी स्टेट वाइज देख लेते हैं हम कि यूपी में 140 प्लस कितने हैं थोड़ा यह मिर को देखना है यूपी में 140 प्लस टोटल 3000 कुछ थे तो 251 बच्चा तो यूपी के अंदर ही है जिसके 140 प्लस मांक्स है अब इसमें से कुछ फिजीकल हमें रहेगा वो अलग बात है बट क्योंकि अगर हम वेकेंसी देखेंगे मेरे ख्याल से 178 वेकेंसी हैं यूपी के हिस्से में तो अगर मैं फीमेल देखूं 140 प्लस वाली 144 हैं 130 प्लस वाली देखना फीमेल यूपी में ऐसा बच्चो हम हर स्टेट वाइज यह करेंगे तो आपको पता है ना कितना टाइम लगेगा डेटा में तो साथ सो चौतिस महिलाएं यूपी के अंदर यूपी के अंदर 130 प्लस मार्क्स कर रही हैं 734 महिलाएं जो एक अच्छी खासी संख्या है ठीक है तो बच्चो इस तरह से हम अपना डेटा लगातार एनलाइस करते रहेंगे हम केटेगरी वाइज भी करेंगे इसको तो आपको भी पता है कि अगर स्टेट वाइज देखे करेंगे सारी सिफ्ट वाइस तो अभी जस्ट में यह बता रहा था आपको कि मोटा मोटा एक आपको आइडिया दे दूं कि एक लाख पांच जार बच्चों का लगबग हमारे पास डेटा पहंच चुका है और यह एक्जेक्टली मुझे लगता है कि एक आदर परसेंट नहीं होगा वो नहीं देखता होगा यूट्यूब चैनल्स वगेरा को और जिसका आना होता है ना तो वो लगाता टच में रहता है सब चीजों के तो वो जहता भी एक मेरे को ऐसे सफ मेलेगी तो मैं अपना डेटा डालूं तो नंबर आने वाला बच्चा ज्यादा उम्मी लाग क्या असपास बच्चों को फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा वो कितने माक्स पूलाया जाएगा इस पे भी थोड़ा सा अब हम करेंगे अपना मन अंचनतन जो भी कर सकते हैं ठीक है बच्चों मिलते हैं फिर इस वीडियो में बस इतना ही मेरे को आपको बताना थ असारी चिजोगो